स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल पर और मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ भौतिक विज्ञान के 20 प्रश्न जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो आप लोग एक काम करेंगे कि मैं जैसे कि पहला क्वेश्चन कराऊंगा वैसे आप लोग पहले क्वेश्चन का आंसर टिक कर लेंगे कि पहले का ये ऑप्शन सही होगा, फिर दूसरा क्वेश्चन कराऊंगा दूसरे का ये ऑप्शन टिक कर लेंगे कि ये ऑप्शन सही होगा। ऐसे ऐसे बीस क्वेश्चन कराएंगे, बीसों क्वेश्चन का आप लोग आंसर टिक करेंगे और कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताएंगे कि आपने इन 20 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस का आंसर जो है वो टिक सही किया है, यानी कि अपने आप को मार्क करेंगे कि आपने इन 20 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस का आपको आंसर आता था और वो मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझे बताएंगे कि आपने कितना क्वेश्चन जो है वो सही किया है। ठीक है, तो हम लोग पहला क्वेश्चन अपना स्टार्ट करते हैं फिजिक्स का कि एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है अनंत, एक, शून्य या फिर शून्य एक से कम। तो जो एक आदर्श वोल्ट मीटर होता है उसका जो प्रतिरोध होता है वो होता है अनंत होता है। ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, आंतरिक ऊर्जा की संकल्पना ऊष्मागतिकी के किस नियम में मिलती है? जो आंतरिक ऊर्जा की संकल्पना है ऊष्मागतिकी के किस नियम में मिलती है? तृतीय नियम, प्रथम नियम, द्वितीय नियम या फिर शून्य। तो ऑप्शन कौन सा होगा? प्रथम नियम में मिलती है। ठीक है, यानी कि ख वाला ऑप्शन जो है वो सही होगा। ऊष्मागतिकी किस नियम से मिलती है? तो वो प्रथम नियम से मिलती है। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है जिन्हें कहते हैं पॉजिट्रॉन, न्यूट्रॉन, फोटॉन या फिर परमाणु कहते हैं। तो उसको क्या बोलते हैं? जो छोटे छोटे कणों से मिलकर बनता है जिसके हम लोग कहते हैं फोटॉन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण जो है वो अधिक होता है? पीला, नीला, लाल या फिर बैंगनी। तो इसमें बैंगनी रंग का जो विक्षेपण होता है वह सबसे ज़्यादा होता है। इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण ज़्यादा होता है? तो बैंगनी रंग का विक्षेपण जो है वो बहुत ज़्यादा होता है। अगला क्वेश्चन है, टेली उपग्रह का उपयोग किसके लिए किया जाता है? रडार संचार, रेडियो संचार, अंतर महाद्वीपीय संचार या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो टेली उपग्रह का उपयोग जो है वो किया जाता है अंतर महाद्वीपीय संचारों के लिए किया जाता है। ठीक है, अंतर महाद्वीपीय संचार के लिए किया जाता है टेली उपग्रह का प्रयोग। निम्नलिखित में से किस रंग का सर्वाधिक तरंगदैर्घ्य होता है? कि मतलब जो तरंगदैर्घ्य है वह सबसे अधिक किस रंग का होता है? बैंगनी, संवेग, गुरुत्वाकर्षण या द्रव्य। ये मुझे क्वेश्चन गलत लग रहा है तो ये क्वेश्चन गलत है। अगला क्वेश्चन करते हैं हम लोग, वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धरती के केंद्र से की ओर खींचा चला जाता है? ये तो लोग सभी जानते हैं कि वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धरती से केंद्र की ओर खींचा चला जाता है। आवेगी बल, संवेग, गुरुत्वाकर्षण या फिर द्रव्यमान। तो इसमें ऑप्शन जो सही होगा सी वाला सही होगा। ये सभी लोगों को पता होना चाहिए कि जो कोई भी पिंड होता है धरती की तरफ खींचा क्यों चला जाता है, क्योंकि उस पर गुरुत्वाकर्षण बल लगता है, ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है, इसीलिए। अगला क्वेश्चन, ध्वनि का तारव्य किस पर निर्भर करता है? जो ध्वनि का तारव्य होता है वह किस पर निर्भर करता है? आवृत्ति पर, आयाम पर, वेग पर या फिर तीव्रता पर। तो ऑप्शन होगा क वाला की आवृत्ति पर निर्भर करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, सूर्य में ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया का नाम क्या है? नाभिकीय विखंडन, आयनन, नाभिकीय संलयन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन जो होगा नाभिकीय संलयन। हम लोग सभी लोग जानते हैं कि जो सूर्य में ऊर्जा का उत्पादन होता है वह किसकी वजह से होता है, तो वो होता है नाभिकीय संलयन की वजह से। ठीक है, अगला क्वेश्चन, एक अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है? नीला, बैंगनी, लाल या फिर काला। तो ऑप्शन कौन सा होगा? काला दिखाई देता है, यानी कि घ वाला ऑप्शन सही होगा, इसमें काला दिखाई देता है। इस वीडियो में हम लोग फुल एक्सप्लेनेशन जो है हर एक क्वेश्चन का नहीं कर रहे हैं। एक्सप्लेनेशन होता है आठ बजे की सुबह लाइव क्लास में होता है और साथ में ही हम लोग का पेड क्लास है, उसमें फुल एक्सप्लेनेशन विथ ट्रिक्स, मतलब कि ट्रिक्स के साथ एक्सप्लेनेशन दिया जाता है। और उसमें क्या-क्या आपको मिलता है, तो मैथ के आपको पचास चैप्टर मिल जाएंगे जो आपके सिलेबस में है। उसके बाद से केमिस्ट्री के ट्वेंटी फोर चैप्टर जो कि आपके सिलेबस में है, जो कि इंपॉर्टेंट है। उसके बाद से फिजिक्स के भी ट्वेंटी फोर चैप्टर हैं जो कि आपके सिलेबस में है, वो भी इंपॉर्टेंट है। और इन सबों के साथ में आपको पाँच हज़ार क्वेश्चंस के पीडीएफ मिलेंगे और साथ साथ ये जो क्वेश्चंस के पीडीएफ मैं रिवाइज करवा रहा हूँ, ये सभी क्वेश्चन आपको पीडीएफ के पीडीएफ के साथ आपको आपके व्हाट्सअप नंबर पर जो है वो भेज दिया जाएगा। तो ये बहुत ही कम कॉस्ट में है और बहुत बहुत एकदम बहुत ही कम कॉस्ट में है। और अगर आप लोग को लेना है, संपर्क करना है, तो आप लोग नंबर पे संपर्क करेंगे पचहत्तर पच्चीस इक्यासी और अस्सी फिर अड़तीस, इस नंबर पर आप लोग संपर्क कर दीजिएगा और कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, आपको दिया जाएगा एक वीडियो, उसमें अच्छा लगता है तो आप पेड क्लास ज्वाइन कर सकते हैं और उसी में सब एक्सप्लेनेशन है। तो इसमें अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग कैसा दिखाई देता है, तो काला दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन करते हैं, पृथ्वी एक चलती एक वस्तु आमतौर पर किसके कारण अपने आप रुकती है? घर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल, संवेग संरक्षण या फिर जड़त्व का सिद्धांत। तो पृथ्वी पर एक चलती एक वस्तु आमतौर पर किसके कारण अपने आप रुकती है? तो ऑप्शन जो सही होगा वो होगा घर्षण बल के कारण। घर्षण बल नीचे लगता है तो मान लीजिए हम लोग का गेंद जो है वो ऐसे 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 रोल करते हुए जाती है, तो यहाँ से अपोजिट में लगता है घर्षण बल, तो अपोजिट में जब घर्षण बल लगता है तो यहाँ से फोर्स बॉल का इधर लगता है, अपोजिट में घर्षण बल ही एक रख दिया, यानी कि ये जो बॉल रोल करेगी तो रुक जाएगी आगे जाके, तो घर्षण बल के कारण ही लगता है। अगला क्वेश्चन करते हैं, विद्युत बल का जो फिलामेंट होता है वो किससे बना होता है? नाइक्रोम, टंगस्टन, तांबा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से देखिए डी में जिसमें इनमें से कोई वाला ऑप्शन नहीं होता वो नाइन्टी परसेंट चांस होता है कि वो गलत होता है। इसमें ऑप्शन इन्हीं तीनों में से एक सही होगा। देखिए विद्युत बल का फिलामेंट किससे बना होता है? नाइक्रोम, टंगस्टन या फिर तांबा। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा कि टंगस्टन से बना होता है। फिलामेंट किससे बना होता है? टंगस्टन से बना होता है। ठीक है, तो देखिए नंबर हम लोग का यही है, इस पर व्हाट्सअप मैसेज भी कर सकते हैं, पी ओ एल वाई लिखकर आपको व्हाट्सअप मैसेज करेंगे तो आपको हर एक चीज़ की जानकारी दे दी जाएगी कि हम लोग की पेड क्लास क्या है, क्या क्या चीज़ आपको मिलेगा। अच्छा लगता है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं है। अगला क्वेश्चन, एंगस्ट्रॉम जो है वह क्या मापता है? आवृत्ति, तरंगदैर्ध्य, समय या फिर आवर्तकाल। तो जो एंगस्ट्रॉम होता है वह क्या मापता है?
सभी लोग जानते हैं हम लोग कि तरंग दैर्ध्य मापता है, जो एंगस्ट्रॉम होता है वो तरंग दैर्ध्य को मापता है। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नज़दीक है? एक बटे दो, एक बटे चार, एक बटे पाँच या फिर एक बटे छः। तो ऑप्शन कौन सा होगा? एक बटे छठवां भाग जो है वो गुरुत्वाकर्षण के सबसे नज़दीक है पृथ्वी से, याद रखेंगे एक बटे छठवां। वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण क्या है? वेग, ताप, घनत्व या फिर दाब। तो इसमें से जो ऑप्शन होगा वो होगा घनत्व होगा, यानी कि डेंसिटी। वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण क्या है? घनत्व है। अगला क्वेश्चन, प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होती है? वायु, जल, निर्वात या फिर कांच। तो ऑप्शन कौन सा होगा इसमें से? कांच वाला। बहुत बढ़िया, क्योंकि वायु में प्रकाश की गति तेज होती है, जल में भी ठीक ठाक होती है, निर्वात में तो बहुत ही तेज होती है, लेकिन जब कांच आएगा तो कांच में ऐसे आ जाए, यानी कि इसको अंदर जब जाएगा प्रकाश यहाँ से एंट्री करेगा तो यहाँ पे जाने में इसको बहुत परेशानी होती है। न्यूनतम मतलब सबसे कम किसमें होती है प्रकाश की गति? तो कांच में होती है। अगला क्वेश्चन है कि आकाश गंगा की आवृत्ति है दीर्घवृत्ताकार, स्पाइरल, वृत्ताकार या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन कौन सा होगा? डी वाले में जिसमें कोई नहीं होता है ऑप्शन वो तो नहीं होता है लगभग नाइन्टी परसेंट केस में, और इन्हीं तीन में से कोई ऑप्शन सही होगा, दीर्घवृत्ताकार, स्पाइरल या फिर वृत्ताकार। तो आकाश गंगा की आवृत्ति क्या होती है? ऑप्शन जो है वो ख वाला सही होगा कि स्पाइरल होती है। ठीक है, स्पाइरल मतलब कि कुछ यूँ ऐसे ऐसे टाइप की होती है। <clears throat> ठीक है, अगला क्वेश्चन, डॉपलर प्रभाव जो है वो संबंधित है किससे? ध्वनि से, वायु से, जनसंख्या से या फिर सभी से। तो जो डॉपलर प्रभाव होता है वो संबंधित होता है ध्वनि से होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि द्रव में चुंबकत्व का कारण है शांत प्रोटॉन, शांत इलेक्ट्रॉन की वर्तुल गति या फिर सभी शांत न्यूट्रॉन। तो द्रवों में चुंबकत्व का जो कारण होता है वो होता है इलेक्ट्रॉन की वर्तुल गति। अगला क्वेश्चन जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा, प्रकृति में सबसे सशक्त बल कौन सा है? चुंबकीय बल, नाभिकीय बल, गुरुत्वीय बल या फिर वैद्युत बल। तो जो नाभिकीय बल होता है वह सबसे सशक्त बल मतलब कि सबसे मजबूत बल कौन सा होता है? नाभिकीय बल होता है, इसीलिए नाभिकीय रिएक्टर्स होते हैं। तो यही थे बीस क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकते हैं। आप लोग जितने भी क्वेश्चंस किए होंगे मुझे बताएंगे कि आपने कितने क्वेश्चंस किए हैं, और साथ में ये भी बताएंगे कि आपने आपको ये वीडियो कैसी लगी, ये क्वेश्चंस कैसे लगे और ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में ऐसे ही बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।